इवनिंग, स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एक बार पुनः मैं सोनू सरोज आप सभी साथियों के बीच में उपस्थित हूँ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी प्रकरण के साथ। आप सभी को वर्तमान समय में सतर्क और सावधान रहने की बहुत ही आवश्यक है और दूसरी चीज़, आपके पास समय बेहद कम है। आपको बता दिया जाए कि 19 तारीख आपके लिए अंतिम तारीख है प्रत्यावेदन फॉर्म को जमा करने का, लेकिन अभी भी हमारे 10 परसेंट साथी ऐसे हैं जिन्होंने अपने प्रत्यावेदन फॉर्म को अभी भी सबमिट नहीं किया। तो आप सभी से निवेदन है कि आप सभी अपने प्रत्यावेदन फॉर्म को कल 18 तारीख है, कल तक हर हाल में जमा कर ले। 19 को साइट किस प्रकार चले, अंतिम दिन है, ये कोई कह नहीं सकता। तो आप सभी से निवेदन है जिन्होंने अभी तक प्रत्यावेदन नहीं जमा किया वो तत्काल प्रत्यावेदन जमा करें। दूसरी बात ये कि जिन साथियों को दिक्कत हो रही थी फॉर्म की गड़बड़ी को लेकर के, जैसे केस नंबर जिनका गलत था और केस नाम गलत था, वो पीएनपी तत्काल पहुंच करके उसको जो है वो करेक्शन करा लें, उसको सही करवा लें, ये उनके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। एक एप्लीकेशन वहाँ पे जमा करनी है। तीसरी चीज़ ये कि जिन साथियों का ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी हुआ था, आपको पता होगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ऑफलाइन प्रवेश पत्र भी कुछ साथियों को मिला था, जिनका डाटा जो है ऑनलाइन आप खोलेंगे तो नहीं मिलेगा, तो उनको पीएनपी जा करके इस विषय में अपना एप्लीकेशन जो है वहाँ पे जमा करना, उनके भी लिए भी ये काम करना बहुत ही आवश्यक है। अब कुछ ऐसे भी साथी हैं जो याची बने हैं लेकिन उन्हीं के पास रीट नंबर वगैरह कुछ नहीं है, तो आप भागा दौड़ी करिए, कहीं से कोई क्लू निकालिए, अधिवक्ता को पकड़िए, कुछ भी करिए, ठीक है, चाहे जितना पैसा लगे, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, चाहे जो लगे, आप कहीं भी दीजिए, लेकिन आप प्रत्यावेदन फॉर्म भरिए। अगर आप मेरिट में आ रहे हैं, आप नौकरी पाने जा रहे हैं, तो आप जहाँ भी जैसे भी हो हाथ पांव चला लीजिए, लेकिन ये आपके लिए नौकरी का सवाल है, तो प्लीज़ आपके पास कल तक का वक्त और है, आप जो भी साथी अभी बचे हैं सब लोग प्रत्यावेदन जरूर जमा कर दें, ठीक है। तो ये रही तीसरी चीज़। अब इसके बाद जो साथी हमसे जुड़े थे हमारे साथ, उन सभी साथियों का जो भी डाटा था वो उनको व्हाट्सएप के माध्यम से हमने पहुंचा दिया था, यानी जो टीम RISHABH MISHRA से जुड़े हुए थे उनको याची लिस्ट और तमाम चीज़ें जिन्होंने भाई मैसेज किया था वो सबको पहुँचा दिया गया। उन्हें किसी भी प्रकार से हमें नहीं लगता कि अब किसी का कोई डाउट या कोई दिक्कतें बची होंगी। इसके बावजूद भी अगर आपके मन में हमसे जुड़े हैं, हमारे साथ याची बने हैं, आपको कोई डाउट, कोई शंका, कोई भी संशय हो तो कमेंट बॉक्स में आप बिल्कुल अपने सवालों को मेंशन कर सकते हैं। मैं लगातार जब से प्रत्यावेदन का डेट आया सिर्फ और सिर्फ उत्तर कुंजी मामले पे ही वीडियो अपलोड किया हूं, ताकि आपको ज़्यादा समस्याओं का सामना ना करना पड़े। इसके बावजूद भी अगर किसी साथी का 19 तारीख तक फॉर्म रह जाता है तो ये समझ लीजिए वो अपने भविष्य के प्रति बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं है। अगर वो जिम्मेदार होते तो एक लंबा समय मिला था, आप फॉर्म ज़रूर भरते। तो मैं बार-बार इसलिए आगाह कर रहा हूँ कि आपको फॉर्म भरना बेहद ज़रूरी है और कल तक आप फॉर्म ज़रूर भर दीजिए। तो मिलते हैं और भी आपको सवालों के जवाबों के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत-बहुत धन्यवाद।